Hey guys, welcome back to M F. आज की इस वीडियो के अंदर हम फिर से बात करने वाले हैं हॉलीवुड की top ten sci-fi action adventure movies की, जो कि यूट्यूब पर फ्रीली और हिंदी लैंग्वेज में अवेलेबल हैं। ये सारी मूवीज़ यूट्यूब पर अनऑफिशियली अपलोड की जाती हैं, तो ये कभी भी डिलीट हो सकती हैं, इसीलिए डिलीट होने से पहले देख लेना या फिर डाउनलोड करके रख लेना। और अगर आपको इस लिस्ट की किसी भी मूवी को देखना है तो लिंक हमेशा की तरह वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप किसी भी अच्छी मूवी को मिस नहीं करना चाहते तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो बिना किसी देरी के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। Number ten, Legion twenty ten एक सुपरनैचुरल हॉरर एक्शन फिल्म है। इस फिल्म में एक डाइनर रेस्टोरेंट का ओनर चार्ली है जो एक रिमोट एरिया में अपने डाइनर को चला रहा है। एक दिन उस डाइनर में अनोखे लोग आते हैं जिन्हें इनिशियली चार्ली नॉर्मल लोग समझता है, लेकिन बाद में पता चलता है कि वो एंजल्स और डीमंस हैं। चार्ली को पता चलता है कि ये एंजल्स दुनिया को खतरे से बचाने के लिए आए हैं, क्योंकि गॉड ने मैनकाइंड को डिस्ट्रॉय करने का फैसला किया है। उनका मिशन एक गर्भवती महिला नेम्ड ऑड्री और उसके होने वाले बच्चे को प्रोटेक्ट करना होता है। इस बच्चे में खास शक्ति है जो शायद ह्यूमैनिटी को बचा सकती है। फिल्म में इंटेंस एक्शन सीक्वेंसेस और सुपरनैचुरल एलिमेंट्स हैं, जिनमें एंजल्स अपनी हेवनली वेपन्स से डीमंस से लड़ते हैं, जो एक दूसरे को ख़त्म करने की कोशिश में होते हैं। इस फिल्म में अपोकैलिप्टिक थीम्स और इंटेंस मोमेंट्स हैं जो एक यूनिक स्टोरी लाइन के साथ जुड़े हैं। Number nine, the Dark Tower twenty seventeen एक फैंटेसी एक्शन फिल्म है। इस फिल्म में एक young boy named Jake Chambers को दिखाया गया है जो विविड नाइटमेयर्स या ड्रीम्स देखता है, जिनमें एक मैजिकल टावर, एक गनस्लिंगर और एक villainous figure named Walter Padick या the man in black होते हैं। जेक को पता चलता है कि ये ड्रीम्स रियल होते हैं और एक पैरेलल यूनिवर्स या अल्टरनेट डायमेंशन के बारे में कुछ इंडिकेट करते हैं। जेक रोलैंड के साथ मिलकर एक डेंजरस जर्नी पर निकलता है जिसमें उनका मिशन होता है the man in black को रोकना, जो the dark tower को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश में है। डार्क टावर एक यूनिवर्सल बैलेंस को मेंटेन करता है और अगर वो गिर गई तो हर डायमेंशन का डिस्ट्रक्शन हो सकता है। फिल्म में action packed sequences, fantastical elements और एक मल्टीवर्स का कॉन्सेप्ट है जो स्टीफन किंग के नोवेल से इंस्पायर्ड है। यह जर्नी जहां जैक और रोलैंड को डिफरेंट वर्ल्ड्स और चैलेंजेस से गुजारना पड़ता है, वो एक दूसरे की मदद करते हुए the man in black को रोकने की कोशिश करते हैं और डार्क टावर को बचाने की कोशिश करते हैं। Number eight, Don't Breathe two twenty twenty one एक हॉरर थ्रिलर फिल्म है जो don't breathe twenty sixteen की सीक्वल है। इस फिल्म में एक blind army veteran Norman Nordstrom, जो कि स्टीफन लांग ने निभाया है, को दिखाया गया है जो अब एक सेक्लूडेड हाउस में एक यंग गर्ल नेम्ड फीनिक्स के साथ रहता है। नॉर्मन अपनी डार्क पास्ट से डील कर रहा है जब उसके घर में घुसकर तीन क्रिमिनल्स उस घर को लूटने की कोशिश करते हैं। नॉर्मन, जो कि अब फिनिक्स को प्रोटेक्ट करना चाहता है, उन क्रिमिनल्स से बचने के लिए अपनी स्किल्स का इस्तेमाल करता है। इस फिल्म में सस्पेंसफुल सीक्वेंसेस और इंटेंस मोमेंट्स हैं जब नॉर्मन अपनी यूनिक एबिलिटीज़ का इस्तेमाल करके फिनिक्स को सेफ रखते हुए घर के अंदर से क्रिमिनल से लड़ता है।
यह मूवी एक थ्रिलर है जो अपने अनप्रेडिक्टेबल ट्विस्ट्स और टेंस एटमॉस्फेयर के लिए जानी जाती है। Number seven, target number one एक ट्वेंटी ट्वेंटी की कनेडियन क्राइम थ्रिलर फिल्म है जो ओरिजिनली मोस्ट वांटेड नाम से भी जानी जाती है। यह मूवी एक ट्रू स्टोरी पर बेस्ड है जिसमें एक investigative journalist named Victor Malarek एक young man named Daniel Ledger के केस को अनकवर करने की कोशिश करता है। डैनियल, जो एक ड्रग एडिक्शन से स्ट्रगल कर रहा है, रॉन्गली कन्विक्टेड होता है एक ड्रग बस्ट के केस में। विक्टर मलारेक, जो कि जर्नलिज्म फील्ड में जाना जाता है, उससे ये केस इन्वेस्टिगेट करता है और रिवील करता है कि डैनियल का केस गलतफहमियों और करप्ट प्रैक्टिसेस की वजह से रॉन्गफुली टारगेटेड हुआ था। फिल्म में ड्रग ट्रेड, करप्शन और जस्टिस सिस्टम के फ्लॉज को हाईलाइट किया गया है। विक्टर मलारेक अपने डिटर्मिनेशन के साथ डैनियल की स्टोरी को एक्सपोज करने में लगा रहता है और उसके साथ इंसाफ दिलाने की कोशिश करता है। मूवी एक ग्रिपिंग नैरेटिव और सस्पेंसफुल मोमेंट्स के साथ सोसाइटल इश्यूज और ह्यूमन स्ट्रगल को भी एक्सप्लोर करती है। नंबर सिक्स, बैड समारिटन एक ट्वेंटी एटीन की साइकोलॉजिकल थ्रिलर फिल्म है। इस फिल्म में एक young valet parking attendant named Sean और उसके दोस्त डेरेक को दिखाया गया है जो लोगों के कार्स को वैले पार्किंग के दौरान चोरी करते हैं। एक दिन सीन और डेरेक एक वेल्थी कस्टमर का घर चोरी करने जाते हैं, लेकिन वहां जाकर सीन एक रूम में कुछ अजीब चीजें देखता है जो उसके जहन में सस्पिशन पैदा करता है। शॉन को लगता है कि घर के ओनर केल एरनरिच एक सीरियल किलर है जो अपने विक्टिम्स को टॉर्चर करता है और उनके क्राइम्स को कंसील करने के लिए घर में सेटअप रखता है। शॉन, जिसे अब अपने मोरालिटी का एहसास होता है, केल के विक्टिम्स को बचाने के लिए स्ट्रगल करता है, लेकिन वो केल के ट्रैप्स में फंस जाता है। फिल्म में सस्पेंसफुल मोमेंट्स, थ्रिलिंग सीक्वेंसेस और साइकोलॉजिकल टेंशन होते हैं जब सीन अपने जिंदगी को बचाने के लिए लड़ता है और केल के शत्रुवश का सामना करता है। नंबर फाइव, फ्राइट नाइट एक ट्वेंटी इलेवन की हॉरर कॉमेडी फिल्म है जो एक रीमेक है नाइनटीन एटी फाइव की फिल्म का। इस फिल्म में एक high school student named Charlie Brewster को दिखाया गया है जो अपने नए नेबर जेरी के बारे में सस्पेक्ट करता है। चार्ली के बेस्ट फ्रेंड एड को लगता है कि जेरी एक वैम्पायर है, लेकिन इनिशियली चार्ली यूज बिलीव नहीं करता। जब कुछ स्ट्रेंज इंसिडेंट्स शुरू होते हैं और चार्ली के नेबर्स मिस्टीरियस तरीके से गायब होने लगते हैं, तब चार्ली को भी यकीन होने लगता है कि जेरी एक ब्लडथर्स्टी वैम्पायर है। चार्ली अपनी गर्लफ्रेंड एमी और वैम्पायर हंटर पीटर विंसेंट के साथ मिलकर जेरी से बचने और अपने नेबरहुड को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करता है। फिल्म में हॉरर एलिमेंट्स, कॉमेडी और सुपरनैचुरल एलिमेंट्स होते हैं जब चार्ली अपने फ्रेंड्स और लव्ड वंस को वैम्पायर से बचाने के लिए लड़ता है। नंबर फोर, टू गन्स एक ट्वेंटी थर्टीन की एक्शन कॉमेडी फिल्म है। इस फिल्म में एक डी एजेंट बॉबी ट्रेंच और एक naval intelligence officer Michael Stigman को दिखाया गया है जो एक बैंक रॉबरी प्लान करते हैं। दोनों इनिशियली एक दूसरे को क्रिमिनल समझते हैं, लेकिन बाद में पता चलता है कि दोनों अंडरकवर एजेंट्स हैं और उनका मिशन है एक ड्रग लॉर्ड पापी ग्रीको के अगेंस्ट एविडेंस कलेक्ट करना। जब उनका बैंक रॉबरी प्लान उल्टा पलट जाता है और उन्हें पता चलता है कि उन्होंने एक्चुअली गवर्नमेंट के पैसे चुराए हैं, तब बॉबी और स्टिगमैन को अपने सर्वाइवल और उनके गोल्स अचीव करने के लिए एक साथ काम करना पड़ता है।
फिल्म में एक्शन पैक्ड सीक्वेंसेस, कॉमेडी और ट्विस्ट्स होते हैं जब दोनों एजेंट्स अपने एनिमीज से बचने और अपना मिशन पूरा करने की कोशिश करते हैं। नंबर थ्री, फैब्रिकेटेड सिटी एक ट्वेंटी सेवनटीन की South Korean action thriller film है। इस फिल्म में क्वान you को दिखाया गया है जो एक पैशनेट वीडियो गेम प्लेयर है। एक दिन यूज गलतफहमी की वजह से एक मर्डर केस का शिकार बनाया जाता है और वो बेईमान तरीके से फ्रेम किया जाता है। क्वान you अपने इनोसेंस को प्रूव करने के लिए अपने ऑनलाइन गेमिंग फ्रेंड्स के साथ मिलकर एक कॉन्स्पिरेसी को अनकवर करने की कोशिश करता है। वो एक फैब्रिकेटेड वर्चुअल वर्ल्ड में फंसा होता है जहां वो अपने गेमिंग स्किल्स का इस्तेमाल करके अपने नाम को क्लियर करने के लिए लड़ाता है। फिल्म में थ्रिलिंग एक्शन सीक्वेंसेस, सस्पेंस और साइबर वर्ल्ड के एलिमेंट्स होते हैं जब क्वान you अपने फ्रेंड्स के साथ ट्रुथ को डिस्कवर करने की कोशिश करता है और अपने कैरेक्टर को क्लियर करने के लिए लड़ता है। यह मूवी वर्चुअल रियलिटी और रियल लाइफ के बाउंड्रीज को एक्सप्लोर करती है एक ग्रिपिंग स्टोरी लाइन के साथ। नंबर टू, मैकेनिक रेजरेक्शन एक ट्वेंटी सिक्सटीन की एक्शन थ्रिलर फिल्म है। इस फिल्म में जेसन स्टेथम ने एक प्रोफेशनल असैसिन आर्थर बिशप के रोल में काम किया है। बिशप को एक रिटायरमेंट लाइफ जी रहा होता है, लेकिन एक दिन उसकी पास्ट से जुड़ी कुछ डार्क सीक्रेट्स उसके सामने आती हैं। उसकी लव इंटरेस्ट जीना किडनैप हो जाती है और उसके किडनैपर्स उससे वापस लेने के लिए आर्थर को फोर्स करते हैं। उन्हें गिना को बचाने के लिए कुछ इम्पॉसिबल असैसिनेशंस करने होते हैं। वो एक series of elaborate assassinations plan करते हैं जो कि सीमित टाइम फ्रेम के अंदर कंप्लीट होने चाहिए, वरना जीना की जिंदगी डेंजर में होगी। आर्थर बिशप को कुछ of the world's most dangerous criminals को एलिमिनेट करने के लिए टैक्टिक्स और स्किल्स का इस्तेमाल करना पड़ता है। फिल्म में high octane action sequences, thrilling stunts और सस्पेंसफुल मोमेंट्स होते हैं जब बिशप अपने टारगेट को एलिमिनेट करने के लिए लड़ाता है और अपनी लव इंटरेस्ट को बचाने की कोशिश करता है। नंबर वन, स्ट्रेंजर थिंग्स एक popular American science fiction horror web series है जो नेटफ्लिक्स पर अवेलेबल है। यह सीरीज नाइनटीन एटी के स्मॉल टाउन हॉकिंस, इंडियाना में फोकस करती है जहां सुपरनैचुरल इवेंट्स और मिस्टीरियस डिसअपियरेंसेस होती हैं। सीरीज की शुरुआत एक young boy named Will Byers के मिस्टीरियस डिसअपियरेंस से होती है। उसके फ्रेंड्स माइक, डस्टिन और लुकास उसकी खोज में निकलते हैं। एक और मिस्टीरियस गर्ल इलेवन या एल बिना किसी याद किए उनके साथ मिलती है जिसका कुछ सुपरनैचुरल पावर्स होते हैं। पैरेलल स्टोरी लाइन में विल के भाई जॉनथन और माइक की सिस्टर नैन्सी अपने फ्रेंड्स स्टीव और बॉब के साथ भी स्ट्रेंज इवेंट्स और डिसअपियरेंसेस को इन्वेस्टिगेट करते हैं। Stranger Things supernatural elements, eighty का नॉस्टैल्जिक फील, फ्रेंडशिप और फैमिली बॉन्ड्स को एक्सप्लोर करती है। यह सीरीज मिस्टरीज, ट्विस्ट्स और साईफाई हॉरर के एलिमेंट्स के साथ ऑडियंसेस को एनग्रोस करता है। तो बस यही थी हमारी top ten sci-fi action adventure comedy fantasy movies जो कि यूट्यूब पर हिंदी लैंग्वेज में देखने को मिल जाएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलता हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।